जैसे ही आप पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर लिखा है फार्मर कॉर्नर, इसी के नीचे दिया गया है e kyc न्यू। यहाँ पर दिया है सर्च का बटन, सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आधार O T P K Y C, तो दोस्तों जो e kyc है ये, ये आपके आधार के ज़रिए होगी, ओ टी पी के माध्यम से होगी। अब क्या करेंगे, यहाँ पर दिया है आधार नंबर, तो जो किसान है अपना आधार नंबर डालेंगे। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ दिया है सर्च, सर्च पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आपके सामने ये अगला कॉलम ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दिया है enter Aadhaar registered mobile number. तो यहाँ क्या करेंगे, जो आपके आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर है, रजिस्टर्ड है आपके आधार कार्ड में, वो नंबर डालेंगे। नंबर डालने के बाद गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर ऑलरेडी एक्सिस इस तरह से दिखा रहा है। तो दोस्तों क्या है, जो आपका ये मोबाइल नंबर है ये पहले से ही pm kisan के पोर्टल पर रजिस्टर्ड हो गया है। अब क्या करेंगे, अगर आपके सामने इस तरह से ये समस्या आ रही है मोबाइल नंबर ऑलरेडी एक्सिस की, तो आप क्या करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे और जो ये हमने मोबाइल नंबर यहाँ पर डाला था इसको हटा देंगे और अपना दूसरा मोबाइल नंबर अपने पास है तो अपना, या फैमिली में है तो फैमिली का नंबर यहाँ पर डालेंगे। इस तरह से दूसरा मोबाइल नंबर डालेंगे और गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो OTP has been send your mobile number. तो दोस्तों OTP has been send on your mobile number. तो दोस्तों जो आपने मोबाइल नंबर डाला था उस पर ओटीपी भेज दिया गया है और जो हमारी समस्या आ रही थी मोबाइल नंबर ऑलरेडी एक्सेस की, वो भी समस्या का सॉल्व हो गया है। तो दोस्तों हमारे जो मोबाइल नंबर हमने डाला है उस पर ओटीपी आ गया है, ओटीपी डालेंगे। ओटीपी डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये नया ऑप्शन आ जाएगा गेट आधार ओटीपी का। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब जो आपके आधार कार्ड से लिंक है मोबाइल नंबर उस पर ओटीपी जाएगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर दिया है Aadhaar registered mobile number OTP। तो दोस्तों जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, लिंक है, उस पर ओटीपी आएगा आधार के ज़रिए। तो दोस्तों ओटीपी हमारे पास आ गया है, ओटीपी डालेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपकी e kyc सक्सेसफुल हो जाएगी और आपके सामने इनवैलिड ओटीपी की समस्या भी नहीं आएगी। तो दोस्तों इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपना pm kisan ekyc कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट साथ, तब तक के लिए नमस्कार।